हेलो एंड welcome. इस वीडियो में हम TM200 series या फिर TM221 series की जो स्नाइडर की पीएलसी है उसका कम्युनिकेशन हम अवीवा Plant SCADA या फिर Citect SCADA के साथ कैसे कर सकते हैं उसके बारे में देखेंगे। ठीक है, अगर आपके पास दोनों पीएलसी हार्डवेयर फॉर्म में अवेलेबल नहीं है फिर भी आप इस कम्युनिकेशन को परफॉर्म कर सकते हैं with the help of simulator. ठीक है, अगर आपके पास Machine Expert Basic software है तो फिर आप उसमें अपनी पीएलसी का सिमुलेटर ऑन करके इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन एस्टाब्लिश कर सकते हैं। ठीक है, अब Citect SCADA and TM221 या फिर TM200 series की पीएलसी के बीच में जो कम्युनिकेशन होगा वो होगा Modbus TCP protocol पे। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक छोटा सा लॉजिक क्रिएट करेंगे Machine Expert Basic software में, उसके बाद उसे सिमुलेटर मोड में रन करेंगे and then mode scan software के थ्रू हम हमारी वैल्यूज़ को वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद Citect SCADA में हम नया प्रोजेक्ट क्रिएट करके आईओ डिवाइस बना के उन वैल्यूज़ को रीड करेंगे। ठीक है, राइट कैसे करना है वो ऑलरेडी आपको पता है, प्रीवियस काफ़ी वीडियोस में हमने रीड एंड राइट कैसे करते हैं मोडबस की वैल्यूज़ को, उसके फंक्शंस एंड उसके वीडियोस आपको बताए हैं। ठीक है, सो अभी हम machine expert basic software open करते हैं। ठीक है, सो यहाँ पे हमारा machine expert basic software open हो चुका है। सो सबसे पहले हम यहाँ पे इनएक्टिव कर देते हैं एंड then apply. ठीक है, उसके बाद स्टिल हमारे प्रोग्राम में एक एरर है तो फिर हमें उस एरर को रिमूव करना होगा। सो that is why एक नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट लिया एंड then एक कॉइल लिया। ठीक है, उसके बाद नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट को I zero dot zero input दे दिया एंड जो हमारा आउटपुट है वहाँ पे क्यू ज़ीरो डॉट ज़ीरो। ठीक है, उसके बाद हमारा जो प्रोग्रामिंग एरर था वो निकल चुका है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, हमें जो इंटीजर वैल्यूज़ है, ठीक है, उस उन वैल्यूज़ को Citect SCADA में रीड करना है। पीएलसी की इंटीजर वैल्यूज़ को Citect SCADA या फिर अवीवा Plant SCADA में हमें रीड करना है। ठीक है, सो that is why हम टूल्स में जाएंगे, एनिमेशंस टेबल में राइट क्लिक करेंगे and then add new animation table. ठीक है, इस प्रैक्टिकल में हम तीन इंटीजर वैल्यूज़ को पीएलसी से Citect SCADA में या फिर अवीवा Plant SCADA में रीड करेंगे। सो that is why यहाँ पे हम लिखेंगे परसेंटेज एम डब्ल्यू ज़ीरो, ठीक है, हमारी first integer value, percentage M W one हमारी second integer value and percentage M W two हमारी थर्ड इंटीजर वैल्यूज़। ठीक है, अब इन तीन वैल्यूज़ को हमें Citect SCADA में रीड करना है। इसका जो भी एग्जैक्ट वैल्यू होगा वो हमें Citect SCADA में दिखना चाहिए। ठीक है, सो अभी हम इस प्रोजेक्ट को कंपाइल करते हैं। ठीक है, उसके बाद सिमुलेटर को लॉन्च करते हैं। ठीक है, हमारा सिमुलेटर यहाँ पे लॉन्च हो चुका है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रन का एलईडी है वो कंटिन्यूसली फ्लैश हो रहा है। It means हमारा जो कंट्रोलर है वो अभी स्टॉप मोड में है और उसे हमें रन मोड में एंटर करना रहेगा। सो that is why यहाँ पे बटन है स्टार्ट कंट्रोलर, उसे हमें प्रेस करना होगा एंड then okay पे प्रेस करना होगा। उसके बाद जो हमारा रन वाला एलईडी है वो स्टेडी ग्रीन रहेगा एंड हमारा कंट्रोलर जो है वो रन मोड में जाएगा। ठीक है, अभी हमने यहाँ पे जो छोटा सा लॉजिक लिखा है उसे अगर आपको टेस्ट करना है तो आप यहाँ पे आई ज़ीरो डॉट ज़ीरो पे क्लिक कीजिए, आपका Q zero dot zero high हो जाएगा। ठीक है, अगर मैंने अगेन क्लिक करके ऑफ किया तो यहाँ पे मेरा आउटपुट भी ऑफ हो जाएगा। अब यहाँ पे जो मेरा M W zero, M W one and M W two तीन होल्डिंग रजिस्टर है, उन सभी की वैल्यूज़ ज़ीरो है। ठीक है, सो मैं यहाँ पे वैल्यूज़ मॉडिफाई कर लेता हूँ इलेवन, ट्वेंटी टू एंड थर्टी थ्री। ठीक है, अब ये जो मॉडिफाइड वैल्यूज़ है उसे मुझे मोड स्कैन में रीड करना है एक बार, ताकि वेरीफाई हो जाए कि मेरा जो सिमुलेटर है उसमें Modbus TCP server running है। ठीक है, सो अभी हम मोड स्कैन ओपन करते हैं। ठीक है, कनेक्शन में जाते हैं, कनेक्ट पे क्लिक करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे connect using remote Modbus TCP server, उसके बाद हमारा लोकल होस्ट का IP and then Modbus TCP protocol के लिए पोर्ट नंबर। ठीक है, अगर आप एक्चुअल पीएलसी यूज़ करते हैं तो फिर आपको यहाँ पे जो एक्चुअल पीएलसी होगा उसका आईपी एड्रेस एंटर करना रहेगा। ठीक है, उसके बाद हम ओके पे प्रेस करते हैं। सो यहाँ पे हमारा कनेक्शन सक्सेसफुली हो गया एंड होल्डिंग रजिस्टर हमने चूज़ किया है। सो हमारे जो फर्स्ट थ्री होल्डिंग रजिस्टर है उसकी वैल्यूज़ हमें यहाँ पे मिल गई इलेवन, ट्वेंटी टू एंड थर्टी थ्री। ठीक है, सो अगर मैं इस वैल्यूज़ को अपडेट करता हूँ तो वो वैल्यू मुझे मोड स्कैन पे भी अपडेट मिलेगी। ठीक है, यानी कि ये कंफर्म हो गया है कि हमारा जो सिमुलेटर है वो रनिंग है एंड सिमुलेटर के अंदर जो हमारा मोडबस टीसीपी सर्वर है वो भी रनिंग है एंड उसकी वैल्यूज़ हम मोड स्कैन में रीड कर सकते हैं। सो, अगर हम उस वैल्यूज़ को मोड स्कैन में रीड कर सकते हैं तो इसका मीनिंग ये हुआ कि उसे हम Citect SCADA में भी रीड कर सकते हैं। ठीक है, सो अभी हम अवीवा Plant SCADA स्टूडियो ओपन करते हैं, उसके बाद add and then new project पे क्लिक करते हैं एंड इस प्रोजेक्ट का नेम रहेगा test underscore thirty and project का स्टाइल चूज़ करते हैं एंड then okay पे प्रेस करते हैं।
ठीक है, सो यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया। उस प्रोजेक्ट को हम एक्टिव कर देते हैं। उसके बाद हम टॉपोलॉजी में चलते हैं आईओ डिवाइस ऐड करने के लिए। ठीक है, सो यहाँ पे हम न्यू डिवाइस पे क्लिक करते हैं। ठीक है, उसके बाद हमारा प्रोजेक्ट टेस्ट अंडरस्कोर थर्टी, उसके बाद आईओ सर्वर वन, यहाँ पे हमारा आईओ डिवाइस का नेम रहेगा Modbus TCP IO device and then next. उसके बाद आईओ डिवाइस का टाइप है एक्सटर्नल आईओ डिवाइस। उसके बाद हमें यहाँ पे जो ड्राइवर है वो चूज़ करना है। सो हमारा ड्राइवर होगा इंडस्ट्री स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल के अंदर Modbus TCP Ethernet and यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन अवेलेबल हैं। ठीक है, start register, bits in register. ठीक है, सो हमें अगर आपने मोड स्कैन देखा है तो यहाँ पे स्टार्ट रजिस्टर कौन सा है, वन। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे फोर्टी करता हूँ, ठीक है, तो अब आप यहाँ पे ध्यान पे ध्यान से देखना। अब यहाँ पे ज़ीरो स्टार्ट रजिस्टर है एंड बिट्स इन रजिस्टर जो उसका जो स्पैन है वो ज़ीरो टू फिफ्टीन है। लेकिन अगर आप मोड स्कैन में वो डेटा रीड करते हैं तो जो स्पैन होगा वो होगा वन टू सिक्सटीन। ठीक है, सो अगर मैं यहाँ पे परसेंटेज एम डब्ल्यू फिफ्टीन लिखता हूँ, ठीक है, एंड यहाँ पे मेरा जो फिफ्टीन है ये मेरा सिक्सटीन्थ होल्डिंग रजिस्टर है। ठीक है, अगर आप एम डब्ल्यू ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं तो ये मेरा सिक्सटीन्थ होल्डिंग रजिस्टर आता है, तो उसकी वैल्यू मुझे यहाँ पे कहाँ मिल रही है, सिक्सटीन्थ में मिल रही है। ठीक है, तो फिर मेरा जो यहाँ पे सिलेक्शन होगा वो मेरा स्टार्टिंग रजिस्टर वन है। ठीक है, यहाँ पे मेरा स्टार्टिंग रजिस्टर वन है, लेकिन मेरा बिट्स जो है, ठीक है, वो ज़ीरो से फिफ्टीन तक है। ठीक है, यहाँ से मैं एम डब्ल्यू ज़ीरो से एम डब्ल्यू फिफ्टीन तक डालूंगा, ठीक है, एंड मुझे मोड स्कैन में वन से सिक्सटीन के बीच में मिलेगा। सो मेरा स्टार्टिंग वन है, लेकिन जो मेरा एक्चुअल है वो ज़ीरो टू फिफ्टीन है। सो that is why मुझे ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है। ठीक है, उसके बाद मुझे नेक्स्ट पे प्रेस करना है। उसके बाद मेरा I P address one twenty seven dot zero dot zero dot one, उसके बाद मेरा पोर्ट नंबर आएगा five zero two for T C P protocol, Modbus T C P protocol and then next, उसके बाद नेक्स्ट एंड then finish. ठीक है, सो यहाँ पे मेरा आईओ डिवाइस क्रिएट हो गया। अब हम चलते हैं सिस्टम मॉडल में एंड उसके अंदर हम वेरिएबल्स को ऐड करेंगे। सो यहाँ पे मेरा वेरिएबल वन, वेरिएबल अंडरस्कोर वन, उसके बाद यहाँ पे मेरा वेरिएबल अंडरस्कोर टू एंड यहाँ पे मेरा वेरिएबल अंडरस्कोर थ्री। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे मेरा एड्रेस आएगा, जो एड्रेस यहाँ पे मुझे मिल रहा है फोर्टी थाउजेंड वन, यानी कि four triple zero one, four triple zero two and four triple zero three. So यहाँ पे फोर ट्रिपल ज़ीरो वन, उसके बाद आएगा फोर ट्रिपल ज़ीरो टू एंड यहाँ पे आएगा फोर ट्रिपल ज़ीरो थ्री, ठीक है। उसके बाद इन तीनों रोज़ को सिलेक्ट करते हैं। क्लस्टर नेम में हम क्लस्टर वन चूज़ करते हैं। आईओ डिवाइस में Modbus TCP, data type हमारा रहेगा इंटीजर, ठीक है। उसके बाद इस वेरिएबल्स को सेव कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे एक नया ब्लैंक पेज क्रिएट करते हैं। सो यहाँ पे हमारा ब्लैंक पेज, ठीक है। उसके बाद हमें जो वेरिएबल्स है उसका वैल्यूज़ मुझे यहाँ पे प्रिंट करना है। सो यहाँ पे मेरा आएगा वार अंडरस्कोर वन, ठीक है। एंड उसका जो साइज़ है वो मैं बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। अभी इसे कॉपी करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मेरा आएगा डिस्प्ले वैल्यू में वार अंडरस्कोर टू एंड यहाँ पे आएगा मेरा वार अंडरस्कोर थ्री, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट ए लेफ्ट, ठीक है। सो यहाँ पे अलाइन कर दिया। अब इस पेज को सेव करते हैं, पेज अंडरस्कोर वन, ठीक है। ओके प्रेस कर दिया। उसके बाद यहाँ पे मेरा ये वेरिएबल वन है, ये वेरिएबल वन, ठीक है। उसका भी साइज 22 एंड बोल्ड, ठीक है। एंड ये मेरा वेरिएबल टू के लिए एंड ये मेरा वेरिएबल थ्री के लिए। सो यहाँ पे वेरिएबल थ्री, उसके बाद यहाँ पे वेरिएबल टू, ठीक है। अब इन दोनों को अलाइन कर देते हैं। So control shift A bottom align, ठीक है। Again control shift A bottom align and again control shift A bottom align and then control shift A left align, ठीक है। And again control shift A left align. So ये मेरा अलाइनमेंट हो गया। अब इस पेज को मैंने सेव किया, इसे क्लोज किया, अगेन सेटअप विजार्ड में गया, ठीक है। सो यहाँ पे मेरा कोई एरर नहीं है इस प्रोजेक्ट में, सो that is why यहाँ पे मेरा ओपन हो गया। उसके बाद custom setup and then next next next, ठीक है। आपको कंटिन्यू यहाँ पे नेक्स्ट पे प्रेस करते जाना है, ठीक है। फुल स्क्रीन चाहिए लेकिन टाइटल बार भी देखना है, ठीक है। And then next next next. और स्टार्टअप पेज आपका कौन सा रहेगा, हमारा पेज अंडरस्कोर वन जो कि हमने क्रिएट किया है। उसके बाद नेक्स्ट एंड then finish, ठीक है। अब इस प्रोजेक्ट को कंपाइल करते हैं अगेन, then उसके बाद हम रन करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट कंपाइल हो चुका है। अब इस प्रोजेक्ट को हम रन करते हैं।
ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा वेरिएबल वन है उसका वैल्यू 11, वेरिएबल टू है उसका वैल्यू 22 एंड वेरिएबल थ्री है उसका वैल्यू है 44। एंड अगर मैंने उन वैल्यूज़ को यहाँ से चेंज किया, ठीक है, सपोज़ उन वैल्यूज़ को यहाँ से मैंने चेंज किया, 11 के बदले ट्रिपल वन किया तो वो वैल्यू मेरा यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। 22 के बदले ट्रिपल टाइम टू किया तो वो यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। एंड यहाँ पे अगर मैंने 500 किया तो वो यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। ठीक है, सो इस तरह से आप अपना कोई भी TM200 series का PLC या फिर TM221 series के PLC को Citect SCADA के साथ या फिर अवीवा Plant SCADA के साथ Modbus TCP protocol पे कम्युनिकेट करवा सकते हैं। ठीक है, आपको जितने भी टैग को कम्युनिकेट करवाना है उसको आपको वेरिएबल में क्रिएट करना होगा एंड then आपको उसे जहाँ पे यूज़ करना है आप उन वेरिएबल्स को वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, सो यहाँ पे आप कोई भी वैल्यूज़ चेंज करोगे तो यहाँ पे भी वैल्यूज़ चेंज हो जाएगी। एंड अगर आपको Citect SCADA या फिर अवीवा Plant SCADA से भी उन वैल्यूज़ को अगर चेंज करना है PLC में तो वो भी पॉसिबल हो सकता है। ठीक है, वो ऑलरेडी हमने काफ़ी प्रीवियस वीडियोज़ में देखा हुआ है। ठीक है, सो इस तरह से आप machine expert basic software and Citect SCADA या फिर अवीवा Plant SCADA का सिमुलेटर मोड में कम्युनिकेशन कर सकते हैं। ठीक है, ठीक इसी तरह से आप एक्चुअल PLC के साथ भी कम्युनिकेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक्चुअल PLC के साथ कम्युनिकेट करते हैं तो फिर जब आप IO device create करते हैं तो उस टाइम पे जब IP address enter करना होता है उस टाइम आपको अपनी PLC का IP address enter करना रहेगा। ठीक है, सो I hope ये सारी चीज़ आपको क्लियर है। एंड अगर आपको इसमें कहीं पे कोई डाउट है तो फिर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ईमेल आईडी पे भी पूछ सकते हैं, एज वेल एज पर्सनली हमें टेलीग्राम पे भी पूछ सकते हैं। ठीक है, अब ये जो प्रोजेक्ट है उसका बैकअप आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, ये कंप्लीट बैकअप आपको वहाँ पे मिल जाएगा। आपको सिर्फ ये जो Machine Expert Basic है उसका एक छोटा सा लॉजिक आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है, आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। सो I hope ये सारी चीज़ क्लियर है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye and thank you.